हलो दोस्तों आप सभी का ससी जी के ग्यान में स्वागत है आज हम इस वीडियो में सरमिधान से संबादित कुछ महत्वपूर प्रशन को देखेंगे जो अगरगामी आने वाले किसे भी एक्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है दोस्तों इस वीडियो में जितन भारती संसत के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है थिसका राइट ए होगा राजसभा को उच्छ सदन भी कहते हैं दोस्तों इसके अत्रिक अप याद प्रस्ण है कि राज सभा के सदस्व के कारकाल कितने वर्ष का होता है राज सभा के सदस्व के कारकाल पांच वर्ष का होता है तो इसका राइट एंसवर डी होगा दोस्तों आप इसके अत्रिक्तियाद रखेगा कि लोग सभा के कारकाल लोग सभा के कारकाल पांच वर्ष का जबकि प्रधान मंत्री, राष्टपती, उप्राष्टपती इन सब का भी कारकाल पांच वर्स का होता है। दोस्तों चलिए अगला प्रस्ट पर चलते हैं। आपका अगला प्रस्न है कि राज सभा के सदस्यों के लिए नियुनतम आयू कितनी होती है। राजी सभा के सदस्यों के लिए नियुतम आयू होती है वो 30 वर्स होती है दोस्तों इसके साथ आप याद रखेएगा कि राश्टपती उपर राश्टपती कि जो नियुनतम आयू होती है वो 35 वर्स होता है जबकि लोग सभा यवां परधान मंत्री जो हते हैं उनकी जो नियूंतम आयू होती है वो 25 वर् Moreover होती है चले दोस्तों अगले प्रस्ण पे चलते हैं आपका अगला प्रस्ण है कि राज सभा को अस्थाई सदन क्यों कहते हैं तो राज्य सभा को अस्थाई सदन इसलिए करते हैं कि इसे किसी भी कंडिशन में विगडित नहीं किया जा सकता है ति इसका राइट एंसवार भी होगा दोस्तो यह प्रस्ण जो है वेरी वेरी इंपोर्टेंट प्रस्ण है यह कई पर एक्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तो अगले प्रस्ण पर चलते हैं आपका अगला प्रस्ण है कि राज्य सभा को भंग करने का अधिकार किसको प्राप्त है तो राज्य सभा को किसी के द्वारा भंग नहीं किया जा सकता है तो इसका राइट एंसवार डी होगा दोस्तो यह वेरी वेरी संक्या है हुआ कुल सथासे का एक बड़ा 10 तो इसका राय आउसी होगा है चलिँ प्रस्ट पर चलते हैं आपका अगलариagn hair किसी सदन में अध्यயज सदन का सदस्ट नहीं होता है तो राज्य हषी जो होता है सदस्ट का सदन नहीं होता है तो इसका right answer B होगा, चलिए अगले प्रस्ट पर चलते हैं, आपका अगले प्रस्ट है, आपका अगले प्रस्ट है, राजसभा के सभापती को कौन चुनता है, जो राजसभा के जो सभापती होते हैं, उन्हें लोग सभा, एम राजसभा के सदस्यों दौरा संयुक्त रूप स चुना जाता है तो इसका राइट एंसवार भी होगा चलता है आपका अगला प्रस्ण है राज सभा के लिए राष्ट पती दोरा कितने सदस से नामीद किया जाते हैं तो राष्ट पती दोरा आंगल भारतियों को नामीद किया जाता है तो इसका राइट एंसवार भी होगा दोस्तों इसके अत्रिक तियाद रखेगा कि जो लोग सभा होता है लोग सभा में राश्पती द्वारा दो आंगला भारतियों को चुना जाता है इसका राज्य सभा में किस राजी के प्रतिनी दियों के संख्या सरवाधिक होती है ति इसका राज्य सभा में किस राजी के प्रतिनी दियों के संख्या सरवाधिक होती है ति इसका राज्य सभा में राज्यों के प्रतिनी दियों के संख्या सरवाधिक होती है ति इसका राज्य सभा में राज्यों के प्रतिनी दियों के संख्या सरवाधिक होती है ति इसका र राज की जन संक्या पर राज सभा के राजियों का प्रतिनी दित्व निर्वर करता है चलिए दोस्तों आपका अगला प्रशन है आपका अगला प्रस्त निम्न लिखित में से किसकी अध्यच्चता असदस से द्वारख की जाती है तो इसका राइट एंसवर भी होगा चलिए दोस्तों आगले प्रशन पर चलते हैं आपका अगला प्रस्त है कि राज सभा के उपसभापती के निर्वाचन कौन करता है तो राज सभा के जो उपसभापती होते हैं उनका निर्वाचन राज सभा के सदस से द्वारख की जाती है तो इसका राइट एंसवर भी होग चले दोस्तों अगले प्रस्ट पे चलते हैं आपका अगले प्रस्ण है राजसभा के दिवारसिक चुनाओं की अधिसूचना कौन जारी करता है राजसभा के दिवारसिक चुनाओं की जो अधिसूचना होता है वो निर्वाचन आयोग के द्वारा सूचना जारी की जाती है इसका right answer A होगा निर्वाचन आयोग राजसभा के दिवार्शिक चुनाव की अधिसूचना जारी करता है चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट पर चलते हैं आपका अगला प्रस्ट है सोतंद्र भारत में राजसभा के प्रथम सभापती कौन थे तो सोतंद्र भारत में राजसभ प्रस्ट पर चलते हैं आपका अगला प्रस्ट है राजसभा का धनवी देख पर अपनी समति कितने दिनों तक रोख सकती है तो राजसभा पर राजसभा धनवी देख पर 14 दिनों तक अपनी समति रोख सकती है इसका right answer A होगा दोस्तों यहाँ पर आप याद रखेगा जो राजसभा 14 दिनों तक अपने पास रखता है तो उस भील को पारित माल लिया जाता है चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट पर चलते हैं अगला प्रस्ट है राजसभा को भंग करने में कौन सच्छम है तो राजसभा किसी के दुवारा भंग नहीं किया जा सकता है तो इसका right answer प्रस्ट होगा चलिए अगले प्रस्ट पर चलते हैं आपका अगला प्रस्ट है कि राजसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार निमनलिखित में से किसको है तो राजसभा में जो सदस्यों होते हैं उनको नामित करने का अधिकार किसके पास है राजसभा में सदस्यों आपका अगला प्रश्ण है निम लिखित में से किस में राजी सभा की कोई भूमिका नहीं होती है तो इसका राइट एंसर बी होगा अध्यच के निर्वाचन में राजी सभा की कोई भूमिका नहीं होती है तो दोस्तों अगले प्रश्ण पर चलते हैं आपका अगला प्रश् लिए नामीत प्रथां फिल्म अभिनेत्री कौन थी राज सभा के लिए नामीत प्रथां फिल्म अभिनेत्री नर्गिर्थ दत्त थी तिसका राइट एंस्वर यह होगा चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट पर चलते हैं आपका अगले प्रस्ण है कि राज सभा का सवर प्रथा हैğa तुप सब्यक्राइब दोश चलते हमारे सानी विधान के आनुसार राजी सभारकाल कितना है तो हमारे सन विधान के अनुसार राजी सभा के जो कारकाल है वो समाप्त होने का विशेर नहीं है तो इसका राइट एंसुर सी होगा चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट पे चलते हैं आपका अगला प्रस्ट है कि राजी सभा में सीटों के अधिक्तम संख्या कितनी है तो राजी सभा में सीटों के अधिक्तम संख्या 250 है तो 250 राजी सभा में सीटों के अधिक्तम संख्या है चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट प फ्र्श Europ चलते हैं कि राज्यились सभाव के सभापति के अनुपस्थिति में कारकाल कौन संचालन करता है ? अगले परस्थ पर चलते हैं आपका अप्रक्राम करना किस कि अनुछेद के अंतरगत आता है दोस्तु यहां पर आई रखिएगा 42 99 में संसत क्रावधान किया गया है कि इस कि इस पमें कि राजी सभा प्रावधान किया गया राजी सभा मु और ऐनुच्षय इक्यासी में शहाफ किC ठिसके अंतर गता है दोस्टों अगले प्रक्राशन पर सुबलेतर सब्ष्चते च्छलते हैं आपका अगला यहास प्रफ़ा की प्रथम बैठक कर वुहह थी दोस्तों यहां पर प्रथम बैठक कुई थी दोस्तों जब कि राजी सभा की जो सरोपर्थां गठन हुआ था तीन अप्रेल 1912 को हुआ था यह याद रखिया गए दोस्तों उपर कोश्चन करवा दिया गया है चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट पर चलते हैं राजी सभा में गढ़पूर्ति के लिए निर्धाई संख्या 25 है तो इसका राइट एंसवर A होगा दोस्तों वेरी वेरी इंपोर्टेंट प्रस्ट है यह एक्जाम में चार से पांच बार पूछा जा चुका है यह कोश्चन चलिए दोस्तों अगले प्रस्ट पर चलते हैं आपका अगला प्रस्ट है कि राजी सभा के सदस्यों के निर दोस्तों यहां पर आपके 30 कोश्चन कंप्लीट होते हैं जो यह प्रिविएस एयर से पूछे गए प्रश्ण है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक करें सस्क्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा सेर करें थैंक्स कर वाचिंग